हिंदी भाषा राष्ट की भाषा प्रजातंत्र के शास्त्र की भाषा हिंदी भाषा राष्ट की भाषा प्रजातंत्र के शास्त्र की भाषा देवनागरी लित्मे भाषा जन जन के मन की अभिलाशा देवाषा राष्ट की भाषा प्रजातंत्र के शास्त्र की भाषा नमश्कार दर्शक्मिकुर। आपने सव भारत वाशी छिये। आपने भारत ए आपना माटे इट घर वच्छे। दर्शक्मिकुर। आपना राष्ट्य नी एटले कि आपनी राष्ट्य भाषा छे। हिंदी। आजे विश्व हिंदी दिवस। आजी वसे आप सव दर्शक्मिकुर। माटे एक विश्व कारेक्रम लाईने आव्या छे। जैने अम्में बेहर खोशी छिए। दर्शक्मिकुर। आपने संबर्धन माटे अक्षरपत हिंदी सपा। जैने शुद सर्वात है एक वर्ष आजे कुरू थाहिरों मिशे। दर्शक्मिकुर। तेना मिशे जानतारे मेलवीश। मनिशावें देशायपास से थी। मनिशावें आप शर्वात मां अमें जणाव शोके। अक्षरपत ने शुभारम करवानी चे प्रेणा छे आपने कही रहते बड़। नमस्कार दर्शक्मित्रों। आज में हिंदी दिवस के उपक्रम पर यहां उपस्तित हुए हैं। उसमें आप सबको मेरे ग्रुप के बारे में आपको बताना चाहते ह। आज विश्व हिंदी दिवस के सुभ अउसर पर हमारी अक्षरपत सहित्य सभा भी अपना एकवस परिपूर्ण कर रही है। और इस अउसर पर हमारी संस्था का परिचे देते हुए मैं मनिशा जोबंग देसाई आपको बताना चाहते हूं कि हमारी सभा में हर महीने सदस्य से अपनी लिखी हुई नई रचना लेकर मिलते हैं और एक दूसरे से प्रतिभाव लेकर उत्तर उत्तर लेखन कारिया में बदलाव और सुधार लाते रहते हैं। प्रसिद्ध हिंदी लेखक लेखिगा के साथ कहानी लेखन का वार्ताला पर आजित किया जाता हैं। और हमारे माननीय सर रविंदर भाई पारेक हमेशा उत्साहित करते रहते हैं। तो आज आप सब के बीच में हमारे सभी सदस्या आपको अपनी लिखी हुई रचनाएं आपको सुनाएं। हाँ जी। कुब सर्वस मनिशा जी। आप एक प्रमानी के तमने खुब इंस्पैर करेशे श्री रविंदर भाई पारेक। एटले के ए आ सभाना फिलर छे। अने मने कहता खुब खुशी खाई छे। कि आपके कुछ एहसास लिखे है। एक आखेवी बुक तैयार करीछे। अने आजना आउसरे खासकरीन विश्वहिंदी दिवस छे त्यावे। आप भुक नुँँ अपने विमोचन करवाजे है। एटले हुँ आपने विननतिकरी श्री रविंदर में पारेक। कि आप भुक नुआ आपना शुभास्त्याव विमोचन करशों और आप भुक आगलको भी प्रमाणे के लखी छे। मनिशावे जोबन देश आये। कुछ एहसास लिखे है। मनमा जे पण विचारा आवया। आप भुक आजे खुलवी मुक्ता आपने खुब-खोशिखाई छे। आप पड़ने आप प्रस्तर तार्योती वधाविशों और जे पण साहित्य प्रमी छे, जे कलांसे मी छे। जे वार्ता वाँचे छे, जे कभीता वाँचे छे, समबले छे। तमाम ने माठे आउनाव साहित्या आप प्रेजन करता रेश्यों। क्यांचे खुलिए। मनिशाबेन जोबन देशाईन, कुछ एहसास है। सरस्रिके, कोग अन्हद आनन्धा, कोग खुशी था याने, सवने मते धुन्यों पलोग छे के आजना, खास दियोस्ते आप बुक नुए विमोचन, ठोल दर्शक्मित्रों आपने पण आप बुक आउनार दियोसुमा चक्तस्ती वाँची शक्की शोू। आपको दियोस्ते प्रागेटे करके हमारे कारेकमसी शुरुवात करने। रविंद्र भाईक्य प्रती आपका जो प्यार है, आपका जो आदर भाई है। ठोल दर्शक्मित्रों प्रिश्वा हिंदी दिवस। अखास दिवसे आजना अखास प्रोग्रामी शुप्स रर्वात के लिएची। सवती पहला शुरुवविंद्र में पारेकमें आपने मिनमती करिश्के। आप आवकारेकमनों शुभानम करों। आपना। नमस्कार। आज हिंदी दिवस्त है और इस अवसर के हम लोग इकठा हुए है। अवसर्पत ने एक साल पूरा किया। और इस अवसर्पत यहां हिंदी के कुछ कवी अपनी कवीटाएं पढ़ेंगे। और एक और काम भी आज हुआ। यह मन जोबन करके किताब जो पब्रिश हुई है। उसका विमोचन हुआ। मैं मनिशा जुबन देशाई को इस अवसर पर बजाई देचा हूँ। और अपेक्षा कर चाहूँ। कि और जो हिंदी के कवी यहां पर है, वे अगले साल अपनी अपनी किताबे लेकर फिर से यहां उपस्तित हो। और हिंदी भाशा के लिए आज बहुत कम समस्थाय काम कर रही है, खासकर गुजरात में। तो इस अवसर्व पर यह कहना उचित होगा, कि हमें राश्चवाशा हिंदी का सम्मान करना चाहिए, और जो भाशाय हमें जीवित रखती है, जो भाशाय हमें ऑक्सिजन देती है, उस भाशा से हमको जीवन राप्त करना है, तो मैं आशा कर चाहूं, कि हम भाशा के प्रतिव और सजाग हो, सचेट हो, और सूसन्स्पूट हो। आज इस हमसर्पन मैं अपनी दो कविटाएं प्रस्तूट करना चाहूंगा, मेरी पहली कविटा है, जो अचानदस के मुख में जानी जाती है, बुजाती में, और उसका सीशक है, बरतन, हम लोग जानते हैं कि किसी ने किसी उपसरी पर हमारे घर में बरतन आते रहते हैं, अपनी स्कूर्टियां बेजते हैं बरतन के हिसाब से और हमको उस स्कूर्टी से दूढ़ना पड़ता है, तो ये दो कविटा है, इसको विशे करती है कि बरतन जो घर पे आते हैं, वो किस रूप में आते हैं और हम उसको किस रूप में लेते हैं, देखते हैं, सुनते हैं, अप्ते नजर ये का ये सवार बन जाता है तो ये कविटा मैं पढ़ता हूँ बर्टन यह तामे का लोटा अशोक वसंत्राव करविनकर की स्मृती में घर में आया था अच्छा एल्यूमिनियम की बार्टी पर नाम है मरोज उमार विक्रम सोनार का मगर नाम कुरेजने वादे ने विक्रम के बदले चक्रम कुरेज दिया था पर नाम था खुद चुका था ये कूकर पिताजी की स्मृती में बाटा था अच्छा नाम खुदा था मगन शेट गनपत शेट पारिक मगर हाथ से दो तिन बार गिर चुका था तो शेट दब गये थी कुकर से बहन नाराज थी नाम के आगे स्वर्गस्त नहीं खुद वाया इसलिए जी वो ज़रूरी भी था था है वह कूकर नहीं ले गई गर में ही रहा है फिर तो उसमें इतनी खिच्वी पकी ही कि क्या कहें और नाम भी पिता जी के स्वभाव की तरह तपता ही रहा है कांसे की थाली उसम काकी के वक्त बाती थी वह भी गिरते ही तूट गई बिलकुल काकी की तरहा सशूर की शुरूती में चांदी की थाली दी थी शांताराम कावटकर के नाम से शासू ने एक थाली और दी थी दो हीत्र को और इस तरह दो शांताराम घर में आये थी पिर तो शासू भी गई कि गर में चांदी का प्याला बड़ा था स्वर्गस्तेद्वार का भाई शांताराम कावटकर नाम अभी तो नया ही है वो गिलास में त्याला वो इस लिए कि मेरी पत्नी इसमें पानी नहीं पीने देती चांदी है जीसेगी तो सही ना यह पिचल का कटोरा मेरे दोस्त ने बाटा था उसका बेटा नदी में डूब गया था उसकी याद में नाम कुरेजने वाले ने ची चिंतन के स्मरणार्थ कुरेज दिया था पर करे क्या? वह चीरन जीवी के लिए राटी लिखा पर करे क्या नाम था और चीरन जीवी खुझ चुका था उसे देते वक्त भाभी का कलेजा फटने को था रोज वो कटोरा पानी में डूपता है पर वे आसू ढूलते नहीं है आप बरतन इतने गिश चुके हैं और रहे आशू कि अब तो नाम ठीक से दिखाई भी नहीं देते ऐसा लगता है मानो मेरा घर अंगार की दुकान है मेरे गर में एक भी बरतन बिना नाम का नहीं है पर हां एक बरतन अभी भी बरतन वाले की दुकान में है मेरे यहां आने की जल्ली में इच्छा तैसी है कि मेरा नाम उस पर देख कर जाओं और दुकान से नाम कुरेता हुआ हाथ मेरी पीठ पर ऐसे फिरता है कि मैं खुद बरतन होने लगता हूँ बहुत भी मारमीक बात आपने बताए तैसे अधिया रही जाने लगे अप अधिर में एक खेजल प्रस्तुत करता हूं मतला है आईने से दूर वो जाने लगे है आईने से दूर वो जाने लगे हैं हम कहीं फिर से नजर आने लगे हैं आईने से दूर वो जाने लगे हैं हम कहीं फिर से नजर आने लगे हैं आख मे लेके जहर आए उपर से आख मे लेके जहर आए उपर से बात अमृत की वो संधाने लगे हैं, आख में लेके जहर आये उपर से, बात अमृत की वो संधाने लगे हैं, देर इतनी करके वो आये हैं अब की, देर इतनी करके वो आये हैं अब की, फूल हाथों में ही मुड़ाने लगे हैं, देर इतनी करके वो आये हैं अब की, फूल हाथों म कि फूल हाथों में ही मुर्जाने लगे हैं तो सामने थे तो जटक के चल दिये वो फिर किसी कोने में शर्माने लगे हैं कि जान चिर्केंगे मगर जिनदा रहेंगे क्या उन्हें हम इतना अंजाने लगे हैं जान चिर्केंगे मगर जिनदा रहेंगे क्या उन्हें हम इतने अंजाने लगे हैं या मुख्या बंती नहीं है हाथ से तो मुख्या बंती नहीं है हाथ से तो उंगलियों से लोग कत्राने लगे हैं मुख्या बंती नहीं है हाथ से तो उंगलियों से लोग कत्राने लगे हैं और आखरी शेल अजकता हम जूट इतना चल गया है आदमी पर, लोग अब सच्ची कसम खाने लगे हैं अब में में मैं जब भी सुना है कि इश्वर है मन की आशाओंने कुछ और जिया है हर एक इंसान में महसूस किया है, किसी अंजान अस्थित्रों को, बातों में निकलती दुआओं में, कभी मा की हतेलियों में, पापा के मश्वरों में, भाई के राखी बंदे हाथों में, बहन की जप्पियों में, भावी की बातों में, दोस्तों की मैफिलों में, प्यार बरे किसी के आखों के दर्द में, पुद्रत की बनाई सभी रचनाएं कर रही है प्रेरित, उस अस्तित्व की उश्मा को अपने अंदर सहच कर एक और नया जीवन जीने की तमन्ना को जीविश कर लेती है। इश्वर हाई करे भर कहीं है बस हमें देखना है कि इश्वर कहां कहां है अपनी नजर का मतलब अंदाज लगाना है कि इश्वर यहां है और अपनी एक लगू कत्था सुनाने जा रहे हैं जो आपको बहुत परफिदा आईगे रचना का शेश्टरक है समय की मान डॉक्टर गवरा अपना बैड लिए जल्दी से क्लिनिक से निकल कर घर पहुंचे आज उनकी प्यारी बेटी सुराही के लिए जो लड़का पसंद आया था वो अपनी फैमिली के साथ मिलने आ रहा है सबसे बहुत ही अच्छे से मेल मिलाड के बाद लड़के से बात करते हुए भी काफी प्रभावित हो रहा है सब कुछ टे हो गया और शाम को सांती से बालकनी में बैठ कर रसोई के अंदर चाई बनाती हुई पत्नी का इंतिजार कर रहा है कि मोबाईल की गंटी बजी हाँ हाँ ओके ठीक है देखता हूँ क्या सब बाते सुन जुंजलाए हुए डॉक्टर गवरो को उनकी पत्नी आश्चर सब देखती रहे कभी ऐसे गुस्ता है हुए पाया जो नहीं था अरे ये कोई तरीका है किसी के मजबूरी का फाइदा उठाते है हमारी ऐसी होनहार पड़ी लिखी खुबसरत बेटी फिर भी डॉक्टर गवरो बड़ बड़ा है क्या हुआ कुछ बताएंगे भी अब देखो सुबह अच्छी अच्छी बाते कर रहे है तुमारे भावी दामात के यहां से उनके नए शुरू किये बिजनेस में पैसा लगाने की डिमांड हो रहे है मेरा क्लिनिक अच्छा चल रहा है पर मुझे भी तो मेरे डाक्टर ही पढ़ रहा है बेटे को नई और अस्पिताल बनाकर सेट हट करना है कि नई हमेशा से सांत रहने वाली पत्नी ने धीरे से कहा हमारी की शादी के वक्त भी आपके परिवार से आपका नया क्लिनिक खोलने की मांग की गई थी तो मेरे पिता जी ने हमारी जमीन का एक टुकड़ा बेचकर आपकी इच्छा पूरी की और तब आप पड़े लिके होकर भी अपने मा बाबुजी का विरोध नहीं कर पाये थे आज उस लड़के के भी वही मनस्तिती है अब तो आप दोनों पर निर्भर है क्या आप इस परंपरा को बदलना चाहते हो या उसी के साथ बहना चाहते हो जी एक चुपती बात के दिए लेकिन बहुत बढ़ा बहुत अच्छी पर लगू का था विरोध भाई तरीच आप हमारे बीच मौजूद है और आपकी रचना के लिए इंतजार कर रहे हैं आज हिंदी दिवस का मुका है मैं अपनी बात मा के एक चोटी सी मा के उपर लेखी हुई मेरी दाप्सरी चंद उसे कहूंगा कि जीवन में तीन माता हैं हमारे लिए प्रमुक होती है एक वो मा जिसने आपको इस दे से इस सैसरी जीवन के लिए इस दुनिया को दिखाया दूसरी वो मा जिस भासा में आपने पहला मातरबासा और तीसरी मा मात्र भूमी जहां आप पहला करदम चलना सीखते ओ मेरा यह चंद इनहीं तीन माताओं को लेकर है इनको में पराम करता हूं ओर अपने खाँ से चंद को आपके सामने पस्तुत करता हूं कि धपकी ज Cambodia टेती देती धकती नहीं है कभी उनीदी आखो कि तोतली जुबान को सिखाए सच बोलना जो मात्रभासा जननी का रूप धर आती मा कि वीनु जब गुटनों के बल से खड़े हुए तो मात्र भूमी पद चाप धर ना सिखाती मा इसी कड़ी में ये मात्रभासा और मात्र भूमी की बात की मेरा प्रिये भी से है रादा करश्न पे लिखने का और मैं जो भी सुंद्रिय स्रंगार लिखता हूँ वो किसी स्त्रिया पुरुस को देख कर ने लिखता हूँ करशन के जीवन की बालिलां के छोटी सी रसना प्रस्तुत करता हूं ये रस्कान की सेली का सबय movement सबया कर सारे लिखे है उसी सही का है आज कल बहुत कम लिखते हैं। मैं कोशिस करता हूं कि एक कि जो भॉलीन है वो आके ही कथा सुदा की नहीं नहीं ते आं much ने और LIVE और जब जसोदा कनहिया को पकड़ के और उनका कान खीच के बूल की के मूँ खोल, मूँ खोल जैसे हम माता है कहती है, हालाग कि शेरों में जब बच्चे थे तो गाउं में खाते थे, तो जैसी कृष्ण अपना मूँ खोलते हैं, तो महां मिट्टी के धेली के जिक है गोकुल गाम की गौलीन आही, लईके उलागानो मत यसोधा पे गोखुल गाम की गौईन आही चोरी चोरी चुपके चुपके तेरे ललाने ब्रजरज खाई कान पकड के पूछे या सोधा क्यों रे तैने माटी खाई मुख को खोलू ब्रह्मान्द दीखावे विनू नटकट कान कराई मुझ को खोलू ब्रम्मांड दिखावे विनू नटकट कान कनाई विनू नटकट कान कनाई जैसे आपने बुला कि पहले की बाद है लेकिन इतने सालो बाद भी हम जब ये प्रसंद सुनते हैं तो हमारे रॉंटे कड़े हो जाते हैं बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया जैसे आपने बुला कि पहले की बाद है लेकिन इतने सालो बाद भी हम जब ये प्रसंद सुनते हैं तो हमारे रॉंटे कड़े हो जाते हैं दर्शकमित्र कारेकरव में आगे बढ़ते हैं हमारे वीज प्रतिभाजी, कविता जी और साथने संकिता जी भी मौजूत है वैसे आपके रचनाये सुनदेंगे कविता के रूप में या फिर लगुकता के रूप में लेकिन ये पहले जान लेते हैं कि आप सब तो हाउसव फिर लिखने कहां, पढ़ने का शौक पहां से आया कहां प्रतिभाजी हासे चाहरी दी बच्चकन से ही पढ़ने का बहुत साधा शौक रहा, जिसके प्रेढा सुत्र नहीं मेरे दादर जी तो हम वह जाते थे तो एक बहुती रोचक से शाहोंगी उनसे समबांद बास, की ग कि अखबार के इतनी उत्सुकता से सब प्रतिक्षा करते थे मतलब मैं तो बहुत चोटी थी मेरी बुआ लोग सब को पढ़ने का इतना ज्यादा है तो जो अखबार आता था और जो बैठक बोलते है जो मेन कक्ष होता है घर का तो दादा जी वहां पढ़ रहे होते थे सामने से और फिछे से वो लोग खढ़ होके उसको पढते जो पिछला पननना वह पढ़ार होते और सामने से वह पढ़ मैं तह पढ़ बहुत ज्यादा शौक्रा यहां तक ही मुझे याद है आज बोलूगी तो बच्चे मानेंगे नहीं तो इस वज़े से थोड़ा लिखना भी अपने अप हो जाता है कि शब्दों से परिचा और लगाओं कविताजी आप से सुनेंगे कहां से आपने प्रेना पाई मेरा भी वस पढ़ने का बहुत शौक्रा घर में भी चलन था सभी लोग बहुत पढ़ते थे और थोड़ी भावुक किसम की हो तो वो शब्द अपने आप ही शायद उपर से आते हैं और उन अपनी भावनाओं को शब्दों का रूप देने की मैं कोशिश कर रहे जाए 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 जाहां भी मैं गई यह रिवाय ती थी ती हम देजेनी सा कल्चर था अचा एं इत्तवा के था कि मेरे घर के नीचे ही एक लैग दरी थी तो एक रूटीन साही था था तो इसके लिए रिटीन आपको पढ़ने का आपको बदाना आथा था बहुत अबड़ा शॉप था और आपको अपने दे रहे हैं और आज लिफ भी रहे हैं बहुत अची बारे बाए प्रतिभाशी अग्रवाद आपसे सुनेंगे आपकी रचना मेरी रचना का शीशक है जीवन डगर इसके लिए एक छोटा सा परीचा इसका देना चाहूंगे कि हम कुछ फ्रेंज में में मिलकर एक रीडर्स क्लब शिरू किया वा रीडर्स तो उसको चलते इसको साथ साल हो गए और हम महीने में एक बार मिलते हैं और जिसमें जो किताबे भी शेयर करते हैं तो एक बार एसा हुआ कि हमें लगा कि थोड़ा सा स्लो जा रहा है तो हमने एक पिक्चर अपने गृूप पे भीजा और उस पिक्चर को देखकर जिसके मन में जो विचार आ रहा है वो हमने लिखे तो यह जो मैंने कवीता लिखी थी यह उस एक चित्र को देखकर लिखी थी और वो चित्र कैसा था मैं एक्स्प्रेइन करूँ कि एक जैसे एक लंबा सावा से एक अन्थहीन सी एक डगर है बस वो एक चित्र था वीचार के लिए मैं अपने एक बात यहां पर रखना चाहूंगी कि मेरे पास एक सिक्का है आप मुझे दें जीवन डगर जीवन डगर जिसका मर्म है सांस है जब तक चलती चलते जाना ही धर्म है पाउं के नीचे जमी पाउं के नीचे जमी सर पर है आस्मान रोडा कंकर पत्थर कहीं कहीं मखमली घास का आस्रा पत्थरों से पाउं छिले तो क्या हर्याली से कभी तो तन जुडेगा रास्ता लंबा हुआ तो क्या कहीं तो मन्जल की ओर मुडेगा हर कदम एक प्रशा हर कदम एक प्रलोभन डटना है एक तरफ वश्मे करके चंचल मन जीवन डगर पे चलती रुकती आशा और निराशा ये जीवन के दोनों पहलू है जैसा कि हम जानते हैं आशा सुखों की स्वप्न बन कर आए इसको सच मान ही चलो जीवन बिताएं कि बहुत अच्छा वो पत्थर और को प्रेरग बनने दो ये बहुत बढ़िया बात है इसने बहुत अच्छी करिता आप में सुनाई और कमका जी सरा आप से बिल्ती करते हैं आप अपनी रचना परिश करें हम सभी सेनिकों के बारे में बहुत कुछ बोलते हैं और सच में हमेशा उनके प्रती नतमस्तक रहना चाहिए कि वो अपने जान की बाजी लगा के हमारी सुरक्षा करते हैं लेकिन जिस सेनिक को उस्मा ने जनन दिया उसे हम भूल जाते हैं तो कुछ पंक्तियां उस्मा के लिए लन्हे हातों में देख बंदूख सिर पर टोपी खाकी वो सेनिक की पत्नी ना घबराई पुली गर्व से उसकी छाती सरहत पर सुहाब उसका कर रहा था दुश्मनों को धेर पत्राई आखें उसके घुंगट की और रही पांट निहेर क्या दिवाली क्या होली क्या जनम क्या मरण जब सौप दिया उसे मात्र भूमी के चरण कर एक तार आया था कुछ दुखत संदेशा हो लाया था कह रहा था दिया उसे में बलीदान बचा लिया पर जनमी का मान नसों में दौड उठा देश भक्ती का सैलाब घुंगट उठा लिया कमर पर कसकर बांध नन्हे सैनिक को सिखाया बहादूरी का पाट चलेगा पिता के पधचिन्नों पर मन में लिया था चलाओंगी हल मैं उपजाओंगी धान पर बेटा तुझे तो करनी सुरक्षा मात्र भूमी का मान मन करना मत करना पर होआ मेरी तुम चुन चुन कर करना धेर मेरी मा के चारो हो बसे कितने उसके वेर कैसी है नारी तू कैसा तेरा शौर्य जाए तुने हर जनम में न जाने कितने पराक्रमी मौर्य तेरे स्तनों में ना बहता था दूद, पिलाया तुने उन्हें निडर्ता का खशीर पीडी दर पीडी करती रही अपनी कोख का डाल, ना पाया तुने कभी कोई सम्माल उस वीर की शहादत न जाएगी खाली, पाई जो उसने निराली ऐसी महातारी सींच सींच लहू से किये ऐसे वीर तैयार, देंगे करारा जवाब, ना खाली जाए उसका कोई वार ना खाली जाए उसका कोई वार तो ये थी मेरी मा के प्रती सम्माल, और ये दूसरी रचना है छोटी सी रात जो है वो अपने आपने बहुत सारे रहस्य छुपाए रहती है तो ऐसी ही एक रात ने मुझे कुछ शब्दों से प्रेरित किया, वो प्रस्तुत करती कल रात कुछ पे परवा सी हवा थी, सौंधी सी खुश्बू उसमें बे पनहा थी सौंधी सी खुश्बू उसमें बे पनहा थी, बे फिक्री ऐसी जैसे लंबी कश का धुआ स्या सडक की कमर ले रही थी अलसाई सी अंगडाई, लैंप पोस्ट की रोश्णी भी ले रही थी जैसे जमहाई इस निशा का भी अपना है नशा निश्चिंत नींद की आगोश में कोई आखों में रात निकाल रहा कोई, लिये भोर की आश्या ढूंड रहा खामोश आहटों में कौन सा संदेशा, किसे तु खोज रहा है दिवाने मुद्दसर ये रात और नींद है उस गहरी लंबी रात का परिचे ये बेपरवाही, ये बेफिक्री है तेरी फितरत कर ले तो निश्चे क्यों ओढ़े फिरता है तु मश्रूफियत का जामा, सन्नाटे की गूंज में छुपा है वो पैगाम सन्नाटे की गूंज में छुपा है वो पैगाम, जिसकी तलाश में भटक रहा तू, तू ही तेरा वो गुलाब तू ही तेरा वो गुलाब इस निश्चा का भी अपना ही रे नशा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छी कविता आपने सुने संगीताची चुझी वह था अब आपकी बारी, आपको सुने हिंदी दिवस के उपलक्ष पे भारत के इक्रच कविता पहाडों के जिस्मों पे वर्फों की चादर, चिनारों के पत्तों पे शबनम के दस्तर, हसीन वादियों में महकती है केसर, कहीं जिल मिलाते हैं जीलों के जीवर, ये कश्मीर धर्ती पर जन्नत का मंजर, भारत माता के मुकुड से चलते हैं गुजरात की ओर, विबिन वो एवं आकृतियों की पतंगे आकाश में विहक्मन। अलस्बा चांद की रोश्णी में सफेद रन की चमचमाती भव्यता। ससंगिर के प्राकृतिक अभ्यारन्यम में आवास करते एशियाई शेर। भक्ति एवं निर्थे का अनोखा संगम रास गर्बा। भक्ति का दिया दिल में जलाने वाला पर, खुबसूरत गुजरात के स्थानिय व्यंजन, फाफ़रा, खाखरा, ढोकला, थेपला का जाईका, ये तैय करना मुश्किल वानी में मिठास ज्यादा या व्यंजन ने। हमारे देश की आलोकिक एवं सांस्कृतिक परंपरा की धरवड़। भारत देश की पूरी प्रामानिक्ता और प्रतिष्ठा से जिवान, हमारा गुजरात, हमारा भारत। कि अपने मन के जो विचार है उसे कविता के रूप में या फिर लगुकोथा के रूप में हम रचना के सवरूप में औरों के सामने प्रेजंट करें मेरे हिसाब से एक ग्रहनी होती है वो बखु भी अपने भाव को प्रकट कर सकते क्योंकि वो जीवन के हर दोर से गुझर चकी होती है जहां वो एक बेटी बनती है वहन बनती है माँ बनती है और कही न कहीं आगे जाकर उसको गुरु की होने का भी हम पहने पहने के तो एक ग्रहनी से बहतर अपने भाव को यव्यद्बम कर सकते और हर ग्रहणी में कही नहीं यह चुपावा रहता है, कि वह अपने भवब प्रकट करे MASTIALS लेकिन वह किस प्रकार करती है, जाहे वह क gathering ghatoda तो रोभ़ा, कविता में लेकिन कैसे है लेकिन हर वह क्छुम होता है हर स्त्री शकुम होके UNS प्रश्ची बाइगी जितने संदर आपके विचार है उतने ही संदर आपकी रचना भी होगी तो आपको आमंत्रित करते हैं आपकी रचना प्रेया सबसे पहले हिंदी दिवस की शुक कामना है और साथ ही मनिशा बेन को बधा ही देना चाहूंगी उनकी बुस्तक के वे मोचन के लिए जैसा कि हिंदी दिवस हम मनाते हैं हर वर्ष लेकिन मुझे लगता है यह अब सिर्फ एक दिन मनाने मात्र में ही रहे गया है सवतंत्र होने को तो आज हमको कितने साल हो गए लेकिन आज भी हम पर अंग्रे जी किसी ने किसी रूप में हावी है उसी को अपने शब्दों में पिरो के मैं बता रही हूं तो किस तरह अंग्रे जी आज भी हम पर हावी है स्वतंत्र हुए हो गए हमें आज 31 साल मगर आज भी देपो मेरा भारत भी हाँ भले भगाया अंग्रेजो को सीमा के उस पार मगर आज भी बसता है या फिरंग्यों का अधिवार किस प्रकार बसता है वो मैं बता रही हूँ भशा को अगाया हम बनकर के अंग्रेज बहा है और व में थे आफ रहा हम बनकर के अंग्रेज Cambchi जी हाँ वह मैं इस तरह हम पर अपनी चोड़ के जयां भाषा को अपनी खा गए हम बनकर के अंग्रेज गै मैं खुद का किया परहेज, भूल गए वो शिष्टाचार जो काम किसी के आते, फूट डालो और आज निती को ही बस सपना तो, कहीं भी बहन बेटियां, आज नहीं सुरक्षित, वो समय था, जब बहन बेटियां कम से कम हमको इन दरिंदों से निश्चिन थे हम, इतना बुरी नहीं होती थी, लेकिन जैसे जैसे आदूनिक्ता बढ़ती जा रही है, हम बहरी परिवेश में जाते जा रहे हैं, हमारी विचारधरा बतल जा रही है, कहीं भी बेटियां नहीं सुरक्षित है, वहशीपन और दरिंदगी की हो रही जीत है, भूल गए बड़ों का आदर, छोटों को सने करना, भूल गए, बड़ों का आदर, छोटों को सने करना, अब दिखता है हर तरफ बस भाई-भाई का लड़ना, कैसे कहदू मैंने आजा दी है पाली, कैसे कहदू मैंने आजा दी है पाली, स्वतंत्र तो हो गए मगर, विचारों से है, स्वतंत्र तो हो पड़ते थे, तो वो दिन जो थे, वो वाकई मैं यादगार दिन के, मैं यह नहीं कहती कि आज का समय सही नहीं है, लेकिन तब की और आज की हम अगर तुलना करें, तो बहुत कुछ बदल गया है, पारिवारिक परिवेश में क्या-क्या बदलाव आया है, मैं ये कुछ शब् लिया हमने, पर वो प्यार नहीं आथा, सब कुछ जी लिया हमने, पर वो प्यार नहीं आता, मस्ती से गुजरता था जो वो इतवार नहीं आता। धेर सा स्नेल ये मा कुछ अच्छा बना कर खिलाती थी, एक दिन पहले ही हमको लालस देकर सुलाती थी, अब इतवार के खाने में लालस का वो स्वाद महीं आता, मस्ति से गुजरता था जो वो इतवार महीं आता भाई बहन हम आपस में लड़ाई जगड़ा भी करते थे, तब भी हम जगड़ते थे भाई बहन, लेकिन बात वहीं की वहीं खत्म हो जाते थे, और आजकल अगर जगड़ा हो जाता है तो बरसों बीच जाते हैं, एक दूसरे का मुह देखना भी पसंद नहीं करते थे भाई बहन हम आपस में लड़ाई जगड़ा भी करते थे, पर माबाप की डाट से मनी मन डरते थे, अब उस डाट में न जाने क्यों एतराज नजर नहीं आता, मस्ती से गुजरता था जो वो इतवार नहीं आता उस दिन हम सब मिलकर के धमा चौकड़ी करते थे, बले टूरता हाथ पाउँ पर घर में ही जगड़ते थे, इस आधुनिकता की दोर में वो प्यार नजर नहीं आता, मस्ती से गुजरता था जो वो इतवार नहीं आता बड़ो की व्यस्तता देखकर उनकी मदद भी करते थे एक इज्जत और डर के साथ उनकी आँख से डरते थे अब वो इज्जत वो डर ना जाने क्यों इधर नहीं आता मस्ती से गुजरता था जो वो इतवार नहीं आता ये आखिर की जो मैं दो लाहने बोल गी हूँ उनमें मेरी पूरी बात आजाएगी कि मैं कहां तक सही हूँ और कहां तक बड़ते थे रात को बिजली जाती तो भी साथ बैटकर खाते थे अपनी शैतानी और बातों का अनुभाव बताते थे पर मोबाइल के इस दोर में अब स हाथ में खाना नहीं भाता, मस्ती से गुजरता था जो वो इत् todavía हमीठाई है कि अब निकलती है राते जीवन में लिए परेशानियों को यो खुश होकर भी इंसान परेशानियों से तो निजात नहीं पाता, मस्ती से गुजरता था जो वो इत्वार में ही। जो मेरी बेटी की शादी हो गई और मेरा बेटा तीन दिन बाद ही विदेश चला लिया, तो उसके बाद जो मेरे मन की हालत है, मैंने उसको शब्दों में पिरोया है। बेट चाती हूँ, नम पलको संग भारी मन ले बेट चाती हूँ, बच्चों से घर मेरा महता है सदा, उनकी आवाज मेरी जीने की वज़ा है। लोग मुझे अब जिम्मेदारियों से मुक्त कहते हैं, लोग मुझे अब जिम्मेदारियों से मुक्त कहते हैं, मेरी चोटी बेन कहते हैं, अब तो तुम फ्री हो गई है। लेकिन जो हमारे मन की जो हालत है वो शैद उसका नुमान लगाना बहुत मुश्किर है। लोग मुझे अब जिम्मेदारियों से मुक्त कहते हैं, आजाद हूं का ताना भी करते हैं, माना की बेटी का घर अब उसका ससुराल है, बेटे की काम्याबी मेरी जिंदकी की ढाल है। खुदा से उनकी अब खुशियां मांगती रहती हूँ, सलामत रहें वो सदा ये दूआ करती रहती हूँ, दूर हो जब अपने तो मन उनके साथ ही रहता है, कभी उदास तो कभी यादों में मुस्कुराता है, जीना कितना दुश्वार है, दूर रहकर उनसे, घर भी सूना सा लगता है बिन उनके, जज़बात सिमट जाते हैं यादों की तह में, हम बंद से रहते हैं बस एक कमरे में, अब मत कहना कभी कि मैं आजाद हूँ, मस्रोफ हूँ मैं अब हर पल दुआइं मांगती हूँ, बुरी नजर से बचे रहे मेरे बच्चे यही कहती हूँ, एक मा की यही दुआएं हैं, जैसे आप में कहां कि बच्चे सब अपनी अपनी जगा खुश है, सैटल है, लेकिन फ भव भव और हम भी एक जगह सिंते रहते हैं कि कहाँ जएंहां बच्छों के कम्रे में जाते हैं तो ऐसे उन बच्कों की यादए वहाँ पर भरागे है तो याद अधा है सच है सुनते है सविताजी ane sir sabituchi yariya bhi humar에 bvich maujud hai आज के विश्वा हिंदी गिवस कर आपके रचना से देंगे सकते हैं नमस्कार, सबसे पहले मैं धन्यवाद देना चाहूंगी मनिश्या जी को जिनके सहयोग से हम आज इकठा हुए जी और इतना महनत ये कर सकते हैं आज के टाइम हिंदी के और लेकर उतना मैंने अभी किसी को देखा नहीं है अब इश्वा हम मंदिर जाते हैं नहीं हम भगवान की पूजा पाठ करते हैं और ये कहते हैं कि वो इतना सुन्दर है, ऐसे सुन्दर कपड़े पहनता है, मन मोहने वाला है पर मुझे एक बार एहसास हुआ, जब एकदम आप ध्यान में चले जाते हैं और गहराई में उतर जाते हुए तो वो कैसा एहसास है, वो मैं आपसे शेर करना चाहूँ ना तो तेरे परिधान में हूँ, ना मैं तेरे जेवर में हूँ, मैं तो तेरी सोच हूँ, तु जहाँ हैं मैं वहाँ हूँ ना तो तेरी पुजा में हूँ, ना तेरे पाठ में हूँ, मैं तो तेरे एहसास में हूँ, तु जहाँ हैं मैं वहाँ हूँ ना तो दूर होकर पास हूँ, ना समीब होकर साथ हूँ, मैं तो तेरे अंदर हूँ, तू जहां है मैं वहां हूँ ना सामिप्य के लालसा में हूँ, ना बिछुडने के गम में हूँ, मैं तो तेरे रोम रोम में हूँ, तू जहां है मैं वहां हूँ ना नजरों की तडप में हूँ, ना अंदेखी की व्याकुलता में हूँ, मैं तो बस तुझ में हूँ, तु जहां है मैं महा हूँ और एहसास शब्द पे मैं दो लाइन शेयर करना चाहूँगी, ठीक है मैं कोई ऐसे लिखने में परफेक्ट नहीं हूँ, पर जब भी मुझे भाव उठते हैं, उनको मैं जरूर लिखते हूँ एहसास, सुख दुख का एहसास, संग साथ और अकेले पन का एहसास, पाने खोने का एहसास, शब्दों और मौन का एहसास, मिलन बिछुडन का एहसास, माफ करने और भुलने का एहसास, सेवा साधना ध्यान का एहसास, स्थिर्ता और गति शिल्ता का एहसास, अनन्त एहसास समेटे हुए, हो जाएं इन से उपर, अकाश्त ततु में रमन करते हुए, जनम, मृत्यू, जराव्याधी से दूर, अनन्त यात्रा की ओर और आँखों का मेरे जीवन में कुछ खास महत्व रहा है, क्योंकि मेरे पती बोलते हैं, नोने मेरी आँखे देखकर ही शादी की है, इस पर 111 शब्द का किसी ने कहा था लिखने को, तो वो 111 शब्द में मैंने लिखा है, बहुत कुछ कह जाती है ये आँखे, शब्दों की जवरत नहीं है इन्हें, देखती है सब, समझती है सब, पर चुपी में ही बहुत कुछ समझा जाती है ये, पढ़ने वाले पढ़ जाते हैं आँखों की भाशा यों ही, मौन रहे कर भी सिखा जाती है ये, समय ने अपनी चाप छोड़नी शुरू कर दी, वक्त के साथ सब पदल रहा है, पर आँखें जयों की त्योंग, और जादा अनुभवी, और जादा घहरी, अब इन्हें आदत पड़ गई है, हर माहोल में रहने की, निरलिप्त, निर्विकार, शान, हर उतार चड़ाव सैने में माहित, और ध्यान सिर्फ मोक्ष की ओर, जनम रित्यु जरा जरा व्यादिसे दूर, अनन्ता की ओर, शुनने से विलिंता की ओर आके वैस से कुछ बोलती है नहीं लिए उसकी अपनी एक भाशा होती है, बहुत अच्छी रचना है आपकी क्योंकि हमहित अच्छी के हमारी मुलाकात हुई थी और हमारा उदिश्य है चाहीं कि हम इसको और आगे बढ़ा है जी तो हम मनीशा जी और लगुकथे लिखते हैं तो आज मैं आपको एक अपनी लगुकथा शेयर करना चाहत है आपकी लगुगता का नाम है अकार, वेद व्यतित मन से ठके कदमों के साथ चलते हुए, चलते चलते अपनी गली से दूर आकर एक कुमार को देख ठिठत गए, बड़ी तन्मियता के साथ कुमार मिट्टी को अकार देने में व्यस्त था, तभी पास आकर एक छोटे बच्चे ने कु बुला रही है, तो कुमार ने कहा, नहीं बेटा, तुम खालो, मैं बीच में से उठ नहीं सकता, नहीं बापू, जब तक तुम ना ओगे, हम ना खाएंगे, बच्चे ने प्यार मुनार से जिद की, मुना समझा कर, इस मट्के को यदि सही अकार ना दिया, तो यह बिगड जाएगा और बेकार हो जाएगा, कुमार ने बात करते करते भी अपने गती को कमना होने दिया, कुमार की बात सुन, वेद ने ठंडी सांस ली, अपने पुत्र की सुबह की बात यादा आने लगी, पिता जी आप मेरी जिन्दी में दखर ना दें तो अच्छा है, खुद श यानि वेद को यह सब याद आ रहा है, कि उसने सुबह जो उसके बेटे ने सब कुछ कहा था, इस तरह अपमानित होने के बाद वेद ने अपनी पतनी के और देखा, जहां उने केवल चिर परिचित खामुशी नजर आई, जो अपने पती और अब बेटे के समक्ष गहरी हो पिता पुत्र का प्रेम देख उनकी बलके नम हो गई और सोचने लगे, काश मैंने भी सही समय पर प्रेम और अपने पन की मिर्टी से अपने रिष्टों को ढाला होता, तो आज मेरे परिवार कभी कितना सुंदर रंग और अकार होता, लेकिन मैंने तो खुद अपनी और अब राहूल भाई आपको और अभिष्यक भाई आपको सुनेंगे, आपको सुनेंगे, लेकिन इस तो पहले में ये जानने के लिए बड़ी बेस अबरी हो रही हूं कि राहूल भाई, जैसे कहते हैं आप तो अभी यंग है, वो एक्स्परियंस, वो प्रेहन आपको कहा से मिली लिकी, आओ चलो कुछ लिखे, बच, कुछ अपने विचार होते हैं, उनको शब्दों में डालने की कोशिश करते हैं, तो लिखने की प्रेहना बस वहीं से मिली, और जो आपकी लिखावट है, वो किस प्रकाट की है, विशेष सा क्या है, विशेष मैं प्रेहन पर मैं राहूल, आप लोगों के विच अपनी कविताओं का नजराना लेकर आया हूँ, मेरे लिखियों ही, चंद रोमेंटिक लाइने पेश करता हूँ, गोर फर्माईएगा, इस दिल पर लिखा तेरा नाम मिटाने को कहते हैं, लोग मुझे किसी और का हो जाने को कहते हैं, ल लोग मुझे किसी और का हो जाने को कहते हैं, तेरी बातें, तेरी यादें, यही है दुनिया मेरी, दुनिया ये छोड, दुनिया नहीं बसाने को कहते दुनिया नहीं, बसाने को कहते हैं, लोग मुझे किसी ओर का हो जाने को कहते हैं, छुपाए रखता हूँ जिसे सारी दुनिया से मैं, वो राज मोहब्बत सरयाम बताने को कहते हैं, लोग मुझे किसी ओर का हो जाने को कहते हैं, कि बहुत मुझे किसी ओर का हो जाने को कहते हैं, जैसे आपने बताया कि इस दुनिया को छोड़ नई दुनिया बसाने को प्रहे हैं, लेकिन ये काम इतना आसान नहीं है, बहुत अच्छा कहा आपने राहुबाइ, अभशेख भाइ, आपको सुनेंगे, लेकिन आप से पहले जानेंगे कि आपको इंस्परेशन कहां से भी लिखने की? मेरे साथ बहुत अलग था, मैंने इंजिनिरिंग की हुई है, और इंजिनिरिंग में जब मैं लिखता था तो लिखना क्या वो नहीं पता होता था वो बिल्कुल ऑफोजिट नहीं है रसे, लिखना क्या होता था और फिर हम वहीं से लिखना क्या देते हैं, यह थुआ मजाक था, पर मुझे लगा कि लिखना या जो दिनके भाव है, मैं अच्छे से लिखा सकता हूं, तो मैं लिखता हूं और कुष्चीज यसी है, जो बदलाव के लिख्ता हूं या कुष्चीज बताने के लिखता हूं कुष्चीज है जो दुनिया को दिखनी चाहिए नहीं दिखती है जिस तरीके से दिखनी चाहिए वो नहीं दिखती है वो सब करने के लिए मेरे हिसाबी सबसे अचा तरीका है कि आप लिखे नहीं रहोंगे पिर भी लोग आप पज़ी आप यह बढ़े है और आज क्या सुनानी वाले है आज दो चीजी मेरे पास मेरी किताब उसक्लिए मैं लिखता हूँ खामोशन कहें कुछ ऐसे खत है जो कभी लिख्ये नहीं गए या कभी पढ़े नहीं गए लिख्ये गए उन्हीं को IT Weather इसे एक खत है लिएन्गारी के पातनल पर हिंटी है मारी उनके नाम के इच अर एक मेरी याध है जब मैं कॉलेज में था तो कुछ मेरे दोस्ते छोटे से उनका है तो सबसे बहले मैं उनको पहूंगा तो दोस्तों के नाम का कहानी लिखी थी एक निक लिखा था वो गहता हो उसके बाद में पते लिखता हूँ तो मैं इंजिनरिंग में था तो मैंने मैं होस्टल में नहीं रहता था क्योंकि मेरे कॉलेज में होस्टल ही नहीं था तो मैं और मेरे कुछ दोस्तों ने किराय पे कमरे लेके रखते थे तो मैंने कमरे लिया था वो थोड़ा छोटा था पीछे की तरफ का था और पीछे बहु और अपना अधिकान समय, कॉलेज के बाद का अधिकान समय, मैं अपने कमरे पे भिदाया करता था हाला कि मुझे अकेले बन के अदत हो गई थी, पर एक दिन अचानक सायद रभीबार का दिन था, या कोई छुट्तियो का दिन था मैं सुबह थोड़ा देर से सोके उठा और उसके बाद बाहर देखना सुन किया, बाहर मुझे कुछ दिखे, कुछ नहीं, कोई दिखे, वो गरिया थे, दो या तीन गरिया आपस में खेल रहे थे, और मुझे देखता रहा, देखता रहा, और मुझे याद नहीं है मुझे कब अधिकान्स जो भी समय होता था गर्डी बिदाता था और उन्हीं के साथ रहा करता था और उसका आसर यह हुआ कि वो गोरेया भी मेरे दोस्त बन गए और वो भी मेरा इंदजार करने लगे जब मैंने ही होता था तो मेरे कमरे के बाहर दरवाजे पे या चौकट पे या कहीं कभी कुछ बाहर उनके लिए जबासे और वो बैटके मेरे इंदजार कड़ने और जैसे ही में आए जाता था मेरे कंबरे का दरवाजा खूला नहीं वो कंबरे कंदर आतं तो कब्रे में खेला करते थ्यू ओकर अधिनकि पर मेरे श नहीं अटे बेसाथे थे मेरे टेबल पे, मेरे डिक्स पे और कभी-कभी तो मेरे assignments पे भी वही रहते थे कभी कई बार उनकी वज़ा से ना सुन चुका हूँ और कोई बात नहीं, मुझे हो फिर भी बहुत प्यारे है मेरे साथ खाना खाते थे मैं कभी उनके लिए बिस्किट्स, कभी उनके लिए चावल के दाने या कभी ऐसे कुछ भी उनके लिए छोड़ गयाता था और खाता था और देखते देखते मेरे चार साल पूगा हो गया मैं इंजीनर हो गया मेरा होस्टल चूड़ गया, मेरा कमरा चूड़ गया में आखरी बार देकहा थी उनके गोसले में दो अंडें तो अब सुछता ही क्या हो तीन से स्पाच हो गया हो गया हुगे या छे या साथ या दस यह कोई कम होगया हूँ पर sout do अभी भी लगता है कि मुझे वहा होना चाहिए अभी भी सवा applies कि क्या जैसे मैं उन्हें आद कर रहा हूं, वो मुझे आद करते हूं, क्या वो भी जो चीजें मैं लोगों को बता रहा हूं कि मैंने गौरहिये से गुष्टी किती, क्या वो ही बताते होंगे, कि मैंने भी एक इंजिनियर से गुष्टी किती हूं, बस इतना गौगा, I miss you गुष्ट सवनस्कृत के बाद में पाली आया, पाली के बाद में हिंदी हुए थी, तो यह ही से सब कुछ निकला हुआ है, पर कुछ चीजे जो है, वास्तिकता यह है, जमनी हाकिकती है, कि हम हिंदी से बहुत दूर हो चुके है, और ऐसे में जब अगर हम एक दिन मना रहे हैं, तो मे सटायर बहुत अच्छा था, व्यंग आपसा बहुत अच्छा है, तो एक पत्र है हिंदी के लिए, बियर हिंदी, क्यारी भासा, मेरी माँ हुआ था, पर सवाल है कैसी हुआ, जवाब मुझे पता है, और आप से बहतर पता है, पर मैं फिर भी कहूँना, कैसी हुआब, आज आपका दिन था, आज आपका बहुत खास दिन है, खास इसलिए क्योंकि पुरा विस्वेक साथ मरा रहा है, इसलिए सोचा आपको कुछ संदेज भीज़ लू, क्योंकि मुझे यही आता है, मैं सरिफ फेस्टेक सेलिब्रेटिंग हिंदी दिवस ही कर सकता हूँ, मैं सरिफ वाटसप के, इन मेरे उसे कायकरम की पिक्चर्स भेज सकता हूँ, इस से यदा क्या कर सकता हूँ, और एक दिन बहुत है बाई, हमारी जिन्देगी इतने वेस्ट है, इतने अफडेट हो चुके है, इतने आधनिक हो चुके हैं, कि एक दिन देर हैं, बहुत बढ़ी बात है एहसान मानो हमारा है, और क्या चाते हो, और कितना उमीद रखती हो हमसे, और क्या कर लिए आपके लिए, आपको क्या लगता है कि हम हिंदी में बात करेंगे, क्या आपको लगता है कि हम अपने बच्चों को हिंदी में संसकर देंगे, अपने बच्चों को हिंदी में में प इंग वहीं कवके रहीया और की बात और सुनी हिए कि साहत किसी एक विदेसी मेम के साथ दिल लगा बेथा है और वही ऊग गया है भी का तुम्हारा क्लास है देखो समय करते ह Dank जब भी होऊ सकी उसका जिकॉर ताक है न मुझे तुम्हार्या जाते है तुम्हारी बेटों ने भी तुही किया है, तुमसे सीख के एक विदेशी मेमस ही तो दिल लगा लिया है, वहार मैं किसको प्यासाइब अच्छा वैदी में लिखूँ, अपने आपको विकार बना लो, हिंदी बोलू, लोगों के लिए गवार बन जाओ, मेरा स्टेटस है, मे वे जो हाना यह सारी चीजे ये शोशल नेयटर च़्राइग लिए पर चमीन पर नहीं हं पर इह बेट इंगरिश पढ़ेंगेुप मुझको भी मुबारक, मुझको भी मुबारक, सामको फेस्टूप पे फोटो अपलोट दोलूगा, लाइक कर लेना और उसके दो शेयर भी गर लेना बहुत बहुत अच्छा आपका अव्यंद भी बहुत ही अच्छा था अबहुत अच्छा पायाम्लिक भास तो अपाहिजों की भास हिएगा, अगर भाना थे अपुझको था भारत मरं की ऐसेयों अभारत Você हैं बहुत hey चीन नहीं बोलते हैं, Korea नहीं बोलते हैं, Izraels नहीं बोलते हैं, किक्यों उनको वहाँ की भासा चलती हैं और इसी लिए अज़ भी आ गये हैं हमारे लिये हिंदी गवार की भासा है अर अब अंग्रेजी की बात करते हैं, अंग्रेजी का मुन अकर से भजार है तो बड़ी बेटी तो हिंदी हुई ना तो अंग्रेजी बोलना बहुत अच्छी बात है लेकिन हिंदी हम बोलते है तो यह हमारी लिगर्व की बात है मैं ताली एक चीज बता रहो आपको यह उधरन साथ काफी होगा मैंने जो नोटिस किया कि अगर आपको अपना स्वैग दिखाना और क्लास दिखाना ता अप अंग्रेजी बुलते हो आपको अपनी मुपबत दिखानी होती है तब अप उर्दो बूलते हो और जिस दिन आपक मैं आप बच्चों में संस्कार देना चाहे होगर आपको लगता है वो गुड़ मॉनिंग सर वाली परंपरा पैट्स होके नमस्टे करने कि अंतर दिखता है रंदो यू बोलके अंतरी निरिखा पाते हैं कि आप कहना है तुम कहना है तु कहना है हमारे लिए यह भासा बता तक ही हिंगी यह आप है मतलब में सम्मान दे रहा हूँ और तु है इसका मतलब में दुबे गालिया देना थाता हूँ इंग्लिज में सबके यू आता है अच समझो या तू समझो अब वाली फिर पर लिखिर मेरे याद आगई तो यह पेश करता हूँ कि फिर तेरे हिस्से का गुलाल मुठी में ही रह गया लोग उसे पानी समझे मेरी आखों से जो बह गया कभी हसी कभी बेरुखी तो कभी बदनामी ये तेरा दिवाना जाने क्या क्या सह गया फिर तेरे हिस्से का गुलाल मुठी में ही रह गया कि दिवानगी होती है नसीब किसी किसी को प्यारे एक फकीर मेरा हाथ देखकर मुझसे ये कह गया एक फकीर मेरा हाथ देखकर उससे ये कह गया फिर तेरे इस्से का गुलाल मुठी में ही रह क्या बात है बहुत उच्छा रहा हो गए बहुत अच्छा तो दर्शकनी आज विश्व हिंदी दिवस आज के इस खास दिवस पर अक्षर पत हिंदी सभा इनके सभी मेंबर्स हमारे यहां आई और हमारी इस चैनल को भी आप सबने रौशन के आपका बहुत बहुत शुक्रिया हम अदा करते हैं आज हमने लगू कथाई भी सुनी साथ में पे सारी कविताई भी सुनी हम आशा करते हैं कि आप सब को ये कविताई ये लगू कथाई जरूर पसंद आई होगी इसके साथ ही हम आप से रजा लेते हैं आप सब का भी बहुत बहुत शुक्रियादा करते हैं हिंदी भाशा राष्ट की भाशा प्रजातन के शास्त्र की भाशा देवनागरी लित्मेवाशा जन जन के मन की अभिलाशा देवाशा राष्ट की भाशा प्रजातन के शास्त्र की भाशा झाल झाल